Welcome to TOPPERS TALK. You are watching GATE 2022 Toppers Talk. आज मेरे साथ हैं Mayank. Mayank has secured All India rank 11 in civil engineering. Mayank ने अपना बीटेक किया है Chaudhary Brahm Prakash government engineering college जो दिल्ली में है, और इन्होंने GATE में इलेवेंथ रैंक हासिल की है CIVIL ENGINEERING ब्रांच से। ये दिल्ली के ही रहने वाले हैं। Mayank, congratulations.
Thank you sir.
Mayank, आपने अपनी प्रिपरेशन कब स्टार्ट की? First, what was the time when you started preparation?
Sir, after my BTech I have started my preparation, but due to COVID my preparation under थोड़ी सी कम हो गई थी।
तो आप, आपका हम्म हम्म
तो मेन प्रिपरेशन मैंने लास्ट जनवरी से शुरू करी ईएससी के लिए।
okay ओके
तो ईएससी की जैसे जैसे मैं स्टेजेस क्लियर करता गया तो मेंस की प्रिपरेशन मेरे को GATE में काम आई।
hmm So your main target was ESE.
Yes sir.
That is why you joined ESE online course and you joined the test series for ESE mainly.
Yes sir.
So ESE was the target and GATE is by default or GATE plus ESE you uh, tried both?
Sir, main target was ESE.
Okay.
Main practice that जो मैंने करी वो ईएससी के लिए करी, वो प्रैक्टिस मेरे काम आई GATE में।
Okay. So when we see the syllabus of civil engineering, तो civil में तो syllabus almost common है.
Yes sir.
Technical syllabus is more or less common. तो आपका पूरा सब्जेक्ट्स या जितना भी सिलेबस है पूरे सब्जेक्ट्स को आपने तैयार किया या सेलेक्टिव होकर के पढ़ाई की?
सर, सिलेबस मैंने पूरा कवर करा, पर सिलेबस में कुछ टॉपिक्स होते हैं जो हमको छोड़ दें तो चलेगा, तो मैंने वो टॉपिक्स छोड़े।
हम्म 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 तो you were selective in topic, not in select in subject.
Yes sir.
तो दोस्तों ध्यान रखिए कि सब्जेक्ट के अंदर भी टॉपिक्स में सेलेक्टिव हुआ जा सकता है, जैसा कि इन्होंने किया। कुछ एग्जाम्पल दीजिए कि किस सब्जेक्ट में कौन से टॉपिक छोड़े।
जैसे सर हम इन्वायरमेंट में आए तो चिमनी स्टैक हाइट, उसके फॉर्मूले हम देखें तो काफ़ी बड़े फॉर्मूले हैं, तो मैंने वो टॉपिक छोड़ दिया था, स्किप कर दिया।
हम्म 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 ओके। बेसिकली आप कह रहे हैं कि एयर पॉल्यूशन में जो पोर्शन है चिमनी स्टैक हाइट डिजाइन करने वाले, तो वो छोड़ दिए।
Yes sir. Yes sir.
और, और किसी सब्जेक्ट में कोई टॉपिक छोड़े हो, स्टील में या आरसीसी में?
Yes sir, steel में प्लेट गर्डर मैं नहीं करके गया था, गैंट्री गर्डर मैं नहीं करके गया था, इंडस्ट्रियल बिल्डिंग का जो टॉपिक है वो भी नहीं करके गया।
हम्म हम्म ओके। और लकली उससे सवाल नहीं आया, तो ये तो लक की बात हो गई।
Yes sir.
और अब आप आते हैं कि जो जितना सिलेबस है उसमें से स्कोरिंग सिलेबस कौन सा है?
सर, स्कोरिंग मेरे को लगता है कि सोम, स्ट्रक्चर, आरसीसी steel and fluid, soil, environment.
हम्म हम्म hmm hmm Okay, तो ये तो सभी कोर सब्जेक्ट्स आपके हो गए।
Yes sir.
कुछ छोटे टॉपिक्स हैं जो थ्योरेटिकल हैं, जैसे बिल्डिंग मटेरियल है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है, वाटर रिसोर्स इंजीनियरिंग है, ये ये भी आपने अच्छे तरीके से पढ़े?
Yes sir, मैंने कभी डिफ्रेंशिएट नहीं करा टॉपिक्स में, जो टॉपिक करना है वो ढंग से ही करना है।
हम्म राइट। एक मेन प्रॉब्लम आती है स्टूडेंट्स को जब वो सेल्फ स्टडी कर रहे होते हैं कि एक ना लो आ जाता है कि अभी तो पढ़ाई का मोटिवेशन बना हुआ है, एक दो महीने बाद, तीन महीने बाद थोड़ा वो मोटिवेशन लेवल कम हो जाता है। तो ऐसी जो ये साइनोसॉइडल फेजेस आती हैं, आपके साथ कोई ऐसी फेज आई?
Yes sir.
तो उस समय आपने क्या किया फिर?
सर इस फेज़ में एक्चुअली जो मैंने ऑनलाइन कोर्स लिया था तो ये फेज़ आता था, पर हमको क्लास रेगुलर लेनी पड़ती थी, तो उससे मेरी कंटिन्यूटी बनी रही।
हम्म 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 हम्म
तो कंटिन्यूटी बन रही तो वो साइनोसॉइडल मेरा कर्व निकल गया, मतलब मैं रेगुलर पढ़ता रहा उसके चक्कर में।
हम्म हम्म हम्म। तो जो आपने ईएस के लिए कन्वेंशनल क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, उनसे क्या GATE में कोई हेल्प मिली?
Yes sir. Yes sir.
किस तरह की हेल्प मिली?
सर कन्वेंशनल क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके फॉर्मूले बिल्कुल ऑन द टिप्स आ जाते हैं बच्चों के। तो एट ए टाइम हम जैसे ही मैं GATE के पेपर में बैठा तो मेरे को ज़्यादा सोचने नहीं पड़ा, डायरेक्ट क्वेश्चन स्ट्राइक करता था मेरे को।
हम्म हम्म। तो प्रैक्टिस के लिए कौन-कौन से क्वेश्चन सॉल्व किए? मतलब सोर्सेस ऑफ स्टडी में आपने क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लिए, टेस्ट सीरीज लिए, क्या लिए?
सर टेस्ट सीरीज तो एवरी संडे मैं देता ही था, प्लस जो कोचिंग मटेरियल्स में क्वेश्चन होते हैं वो, और कुछ रेफरेंस बुक मैंने करी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए।
हम्म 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 हम्म। कोई टेक्स्ट बुक भी पढ़ी आपने जो स्टैंडर्ड ऑथर ऑथर की
आ, सर पढ़ी नहीं, स्टैंडर्ड ऑथर की मैंने टेक्स्ट बुक पढ़ी नहीं, पर उससे क्वेश्चन सॉल्व करे मैंने।
रेफर किया उनको as and when required?
Yes sir. Yes sir.
Okay. अच्छा, ऐसा कौन सा सब्जेक्ट है जो लगता है कि ये ज़्यादा डिफिकल्ट है और यहाँ पर दिक्कत होती है?
Sir as such तो सब सब्जेक्ट में कुछ ना कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जो डिफिकल्ट हैं।
ओके, तो
हम ऐसे पूरे सब्जेक्ट को नहीं कह सकते वो पूरा सब्जेक्ट डिफिकल्ट है।
तो आपने एयरपोर्ट, रेलवे, डॉक हार्बर वो सब्जेक्ट्स भी तैयार किए?
सर एयरपोर्ट और रेलवे करा था, डॉक हार्बर की मैंने थ्योरी पढ़ी थी।
ओके, मतलब मोर और लेस कुछ ना कुछ सारी चीज़ें आप कवर करके गए।
Yes sir.
आपका स्कोर है 90.04 मार्क्स, ये आपका 90.04 मार्क्स हैं जो नॉर्मलाइजेशन के बाद हैं।
Yes sir.
एज यू टोल्ड कि it was afternoon session और pre normalization your score was 85.33।
Yes sir. Yes sir.
तो आपने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए थे और कितने सही हो गए, कितने गलत हो गए?
सर मैंने 65 अटेम्प्ट करे थे।
ओके, पूरे?
नहीं, 65 में से सिक्सटी अटेम्प्ट करे थे, फाइव मेरे छूटे थे।
ओके। अच्छा, 60 अटेम्प्ट किए आपने, 5 को छोड़ दिया।
Yes sir.
60 में से कितने गलत हो गए
सर ऐसा अभी मेरे को रिमेंबर नहीं है एग्जैक्ट।
अप्रोक्सीमेट मार्क्स के अकॉर्डिंग?
सर बहुत ज़्यादा गलती नहीं थी मेरी, एक्यूरेसी अच्छी थी।
हाँ, दो, एक से दो क्वेश्चन गलत हुए होंगे, एक्यूरेसी लेवल अच्छा था।
Yes sir. Yes sir.
और जो नॉन टेक एरिया होता है, जिसको आप मैथमेटिक्स है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, ये आपने कैसे तैयार किया? मतलब इंग्लिश भी पढ़ा था या इंग्लिश को नहीं पढ़ा?
नहीं सर, मैं वो पढ़ के नहीं गया था। मैथ्स मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देख लिए थे,
हम्म।
मतलब देखे या पढ़े <laughs> दोनों में फर्क है।
सर एज सच जब मैंने अर्लियर ईएससी के लिए पढ़े थे प्री के लिए तो तभी पढ़े थे।
हाँ।
अब मैंने अपने बस जो नोट्स बनाए थे मैथ्स के वो रेफर करके गया था।
हाँ बस उन्हीं को। ओके तो आपका फोकस ईएस पे रहा। आ, आगे क्या करना है अब आपका?
यस सर।
अब तो गे, GATE में रैंक आ गया है इलेवन तो आगे क्या करना है?
सर अभी मैं ईएससी के रिजल्ट का वेट करूँगा।
अच्छा अभी आपने मेंस लिखा हुआ है।
यस सर मैं इंटरव्यू दे के आया हूँ।
अच्छा इंटरव्यू दिया हुआ है तो बस रिजल्ट भी एक्सपेक्टेड है अगले हफ्ते आ सकता है।
Yes sir.
तो दोस्तों मयंक ने ईएस का भी इंटरव्यू दिया है। ईएस पर ही इनका फोकस था। GATE इन्होंने साथ ही साथ लिखा क्योंकि सिलेबस कॉमन है। तो मयंक ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो ये जानना चाहते होंगे कि क्या हम GATE और ईएस को साथ साथ प्रिपेयर कर सकते हैं?
सर एज सच कोई डिफरेंस नहीं है, अपनी प्रिपरेशन हम रेगुलर कंटिन्यू कर सकते हैं, पर GATE के टाइम पे हम अगर टेस्ट सीरीज ले लें तो उसका हमको बेनिफिट मिल जाएगा।
हम्म हम्म ओके तो टेस्ट सीरीज एडिशनल लगा लो और प्रिपरेशन जो आप कर रहे हैं वो तो कॉमन हो ही जाएगी।
Yes sir.
सोर्स भी कॉमन है बुक्स भी कॉमन है।
Yes sir.
देयर इज नथिंग लाइक कि ये GATE है या ईएस है it can be combined together.
Yes sir.
और दूसरा ये है कि जब आप तैयारी करते हैं पूरे सिलेबस को तैयार करते हैं तो कई स्टेट एग्जाम्स भी लिखते हैं क्योंकि अल्टीमेटली तो जॉब चाहिए।
Yes sir.
तो जब तक जॉब नहीं मिलता तब तक तो स्टूडेंट्स अधिकतर एग्जाम्स को अटेम्प्ट करते हैं।
Yes sir.
तो अगर आपकी कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन है तो आप कई और एग्जाम्स भी लिख सकते हैं जो स्टेट इंजीनियरिंग सर्विसेज के एग्जाम्स होते हैं।
Yes sir.
आपने कभी और आगे के बारे में सोचा है कि आगे सिविल सर्विसेज भी करना है?
सर अभी तो मैंने नहीं सोचा, पर आगे अगर ईएससी में रिजल्ट अच्छा आता है तो उसके बाद मैं सोचूंगा।
हम्म सोचेंगे, मतलब ऑप्शन ओपन है।
Yes sir.
तो GATE फिर ईएससी फिर ईएस के बाद सिविल सर्विसेज। गुड। तो स्टूडेंट्स के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे कि आप वो कब से तैयारी करना शुरू करें? अगर कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हैं तो what is the right time to begin the preparation?
Sir right time after they enter in the college, right time starts.
मतलब फर्स्ट ईयर के बाद ही शुरू हो जाओ या फर्स्ट ईयर के साथ ही शुरू हो जाओ?
Yes sir. सर शुरू हो सकते हैं क्योंकि जब हम कॉलेज में आते हैं हमको सब्जेक्ट्स की इतनी नॉलेज नहीं होती, तो धीरे धीरे ही हम ग्रास्प करते हैं हर चीज़।
हम्म हम्म
तो धीरे धीरे हम करेंगे, टेक्स्ट बुक जो है उसको रेफर करेंगे तो धीरे धीरे हमारी कमांड बन जाती है सब्जेक्ट्स पे।
हम्म आप जब MADE EASY की क्लासेस कर रहे थे ऑनलाइन क्लासेस तो जो वीडियो क्वालिटी या जो सपोर्ट है वो कैसा था?
सर सपोर्ट अच्छा था, वीडियो क्वालिटी भी अच्छी थी, कुछ भी अगर दिक्कत आती थी तो रिजॉल्व बहुत जल्दी हो जाती थी मेरी क्वेरी।
हम्म तो कहीं कोई दिक्कत नहीं आई।
नहीं सर।
और कोविड के पीरियड में घर में बैठ कर के पढ़ना ऑनलाइन क्लासेस के साथ ये फिजिबल था?
यस सर फिजिबल था, पर ऑफलाइन का तो थोड़ा सा इम्पैक्ट आता ही है।
मतलब ऑफलाइन आपके हिसाब से बेहतर है?
Yes sir.
ये एक्चुअली लर्निंग एनवायरनमेंट जो ऑफलाइन का होता है वो एक अलग ही होता है। तो वो स्टूडेंट इंटरेक्शन आपस का या फिर टीचर्स के साथ इंटरेक्शन या जो हम देखते हैं कई बार कई बार हम खुद लिख रहे होते हैं लेकिन साथ में ये भी देखते हैं कि सा, साथ वाले बच्चे क्या लिख रहे हैं, मेरी स्पीड मेरा मतलब टेक्स्ट सही है कि नहीं है।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
सो ये सारे फैक्टर्स होते हैं बट ऑब्वियसली दोनों के अपने अपने एडवांटेजेस हैं। ऑनलाइन में आप घर बैठ के पढ़ सकते हो, जब चाहे तब रिवीजन कर लिया, वीडियो देख लिए। अ, मयंक, अ, Finally you have done and there are still a result of engineering services awaited. We hope that and we wish you कि you will get very good rank in engineering services also. आने वाले समय में आप और बुलंदियाँ हासिल करो और अचीवमेंट हासिल करो, सिविल सर्विसेज की तरफ भी जाओ। So these are wishes from the MADE EASY. आप जाते जाते अगर कोई ऐसा मैसेज देना चाहो स्टूडेंट्स को जो उनके लिए यूजफुल हो सकता है तो आप दे दीजिए।
सर हमको कभी भी रुकना नहीं चाहिए।
हम्म।
सर हमारे जैसे जब मैंने फर्स्ट टाइम पे अपना प्री दिया था उस टाइम पे मैं क्वालिफाई नहीं कर पाया था, तो उस टाइम पे मैं काफ़ी नर्वस भी हो गया था और दुखी भी हो गया था।
हम्म। हम्म।
तो उस टाइम में मेरे फादर ने कहा था कि जो पॉलिटिशियंस होते हैं, जीतता कोई एक ही है, पर उनका तो चांस पाँच साल में एक बार आता है, तुम्हारा तो हर साल आ रहा है।
हम्म। क्या बात है, गिर कर के उठना ये बड़ी बात है। हाँ, कोई गिरा ही नहीं वो तो अलग कहानी है, लेकिन कि जो एक बार फेल हो गए दोबारा फिर खड़े हो जाना वो बड़ी बात है। और जो आपने एग्जाम्पल दिया ये तो बड़ा ही सटीक एग्जाम्पल है कि पॉलिटिशियंस तो एक बार इलेक्शन में हार जाते हैं तो पाँच साल वेट करते हैं और फिर लड़ते हैं, और फिर भी इतने लोग लड़ेंगे उसमें एक ही जीतेगा।
यस यस सर।
तो डेफिनेटली देयर इज चांस, जहाँ विल पावर होगी, जहाँ एफर्ट्स अच्छे होंगे, वहाँ पर चांस तो बनते हैं। Thank you very much for watching this video. I hope आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। TOPPERS TALK का जो एम होता है वो यही है कि उन्होंने अपनी तैयारी कैसे की और उस तैयारी से आपको भी कुछ इनसाइट स्टोरी मिले कि आप उस तरह से पढ़ सकते हैं। हर स्टूडेंट यूनिक होता है, आप भी यूनिक है। यूनिकनेस आप बनाए रख सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ जो सक्सेसफुल लोग हैं उनसे भी बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो अपने कमेंट्स भी करिए। साथ ही साथ अगर आप सोचते हैं कि कोई और टॉपिक्स हैं जो मैं डिस्कस करूं और इन आने वाले वीडियोस में उसको टेकअप करूं तो कमेंट बॉक्स में सजेशन भी दीजिए। MADE EASY is a very student pro organization. अगर आपको किसी तरह की हेल्प चाहिए, कहीं पर भी कोई सपोर्ट चाहिए, you are always welcome. We will try to support our best. Thank you very much. जय हिंद।